नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज पार्ट नंबर है 17। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी मॉडल क्वेश्चन के बारे में। आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले हैं वो BA 1st year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और साथ में इंडिया के आप किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्रों सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो सभी यूनिवर्सिटी में और सभी BA 1st year, second year, third year तीनों में कंपलसरी होता है। आप सभी को मालूम है BA 1st year में सभी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव यानी ओ एम आर बेस पे या फिर सब ऑब्जेक्टिव या फिर एम सी क्यू आप कह सकते हैं, उस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फर्स्ट ईयर में सारे क्वेश्चन उसी बेस पे होते हैं। सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में भी कुछ क्वेश्चन मल्टीपल यानी कि ऑब्जेक्टिव आते हैं। तो आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले सारे ऑब्जेक्टिव होने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखते रहिएगा क्योंकि ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। और इस वीडियो में जो भी क्वेश्चन वो पिछले कई सालों में जो क्वेश्चन रिपीट हुए हैं वही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप वीडियो को पूरी तरह देखते हैं, ध्यान से समझते हैं, तो आने वाले एग्जाम में आपको आने वाले एग्जाम में आप लोगों को काफ़ी इस वीडियो से हेल्प मिलने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले वो घनानंद जी से रिलेटेड होने वाले हैं। आप सभी को मालूम है कि घनानंद जी से रिलेटेड हिंदी में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कम से कम छः से सात क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो इस वीडियो से आपके पाँच छः नंबर का तो क्लियर ही क्लियर हो जाता है अगर आप लोग ध्यान से समझते हैं, तो ठीक है, पाँच छः नंबर आपके क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो से अगर आप ध्यान से समझते हैं। बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आज किस वीडियो में पहला क्वेश्चन कौन सा आप लोग पढ़िए। लिखा है कि घनानंद का जन्म कब हुआ था। तो घनानंद जी से रिलेटेड इस वीडियो में क्वेश्चन है, तो आप ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएंगे। इसी तरह का क्वेश्चन आ सकता है कि घनानंद का जन्म कब हुआ था आपके क्वेश्चन पेपर में, तो ऑप्शन इसी तरह मिलेंगे। संवत 1780, 1746, संवत 1695 और संवत 1807। तो बिना देरी के इस क्वेश्चन का राइट आंसर हम आपको बताएं, बताए दे रहे हैं। आने वाले दिनों में जब टेस्ट सीरीज स्टार्ट होगी तो इन सभी क्वेश्चन का आंसर आप सभी को देना होगा, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, घनानंद जी का जो जन्म, अ, कब हुआ था, उस सन में हुआ था, मैं आपको बता दूं उन्नीस सॉरी सत्रह सौ छियालीस में हुआ था, संवत 1746 में। राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। ओके, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है कि घनानंद का कृष्ण भक्ति संबंधी बहुत बड़ा ग्रंथ कहाँ के राज पुस्तकालय में है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आ चुका है कि घनानंद का कृष्ण भक्ति संबंधी बहुत बड़ा ग्रंथ कहाँ के राज पुस्तकालय में है। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे काशी में, भारतपुर में, उन्नाव में और लास्ट है छतरपुर में। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा छतरपुर, ठीक है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से आनंद घन नाम से कौन सा कवि जाना जाता था। नंबर एक है घनानंद देव कबीर भूषण। तो आप सभी को मालूम है इस वीडियो में हम घनानंद जी के बारे में बात कर रहे हैं, तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा A number Ghananand. Okay, next question है कि निम्नलिखित में से रस बसंत कौन से कवि की कृति है।
जायसी पद्माकर, कुंवर प्रकाश घनानंद। क्वेश्चन का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। ठीक, क्वेश्चन आप ध्यान दीजिएगा, कोई ना कोई क्वेश्चन आपको इस इस वीडियो वाले आपको आने वाले एग्जाम में देखने को ही मिलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से घनानंद की प्रेयसी सुजन कौन थी? नौकरानी, गणिका, महारानी और लास्ट है इनमें से कोई नहीं। तो निम्न में से घनानंद की जो प्रेयसी सुजन थी वो गणिका थी। ठीक है, गणिका। राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। लिखा है कि ब्रह लीला, ठीक है, ब्रह लीला किस भाषा में है? नंबर एक भोजपुरी, हिंदी, अवधी और लास्ट ऑप्शन है ब्रज में। तो जो ब्रह लीला है वो है ब्रज भाषा में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ठीक है, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से घनानंद किस काल के कवि थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आ भी चुका है। रीत काल मिल जाएगा ऑप्शन आपको, भक्ति काल, आधुनिक काल, छायावादी काल, छायावाद काल। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जो घनानंद जी हैं वो रीत काल के कवि थे, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ओके, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि घनानंद जन्म, घनानंद का जन्म कहाँ हुआ था? अभी क्वेश्चन ऊपर था कि घनानंद का जन्म किस सन में हुआ था या संवत में हुआ था। अब यहाँ क्वेश्चन आ रहा है कि घनानंद का जन्म कहाँ पर हुआ था। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा घनानंद का जन्म बुलंदशहर में हुआ था, बी नंबर। ठीक है, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि घनानंद जी के गुरु का क्या नाम था? नंबर एक है वृंदावन देव, हरिनाम, नरहरदास, कबीरदास। तो घनानंद जी के गुरु का नाम था, ऑप्शन नंबर राइट हो जाएगा इसका वृंदावन देव। ठीक है, ए नंबर। अगला क्वेश्चन है कि घनानंद की प्रथम वर्ग की रचनाएं किस छंद में है? नंबर एक चौपाई, दोहा, कवित, सवैया और लास्ट है सोरठा। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा घनानंद की प्रथम वर्ग की रचनाएं कवित्त सवैया छंद में है। ठीक है, राइट आंसर सी नंबर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि गिरी गाथा किसकी कृति है? ठाकुर की, घनानंद की, रसखान की, देव की। तो जो गिरी गाथा है वो घनानंद की कृति है, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा बी नंबर। ठीक है, अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि घनानंद का किस जात से संबंध था या किस जात से संबंधित थे वो? तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कायस्थ। ठीक है, इनका जो संबंध था वो कायस्थ जात से था, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा सी नंबर। ओके, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है घनानंद जी के, घनानंद जी किसके उपासक थे? राधा कृष्ण के, सीताराम के, बुद्ध के, उपरोक्त में से सभी। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा घनानंद जी राधा कृष्ण के उपासक थे, राइट आंसर ए नंबर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कृष्णा कौमुदी किसकी कृति है? ऑप्शन मिल जाएंगे परमानंद की, घनानंद की, रैदास की, कृष्णदास की। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा घनानंद की। ठीक है, बी नंबर।
अगला क्वेश्चन है कि घनानंद जी रीत काल के कौन से धारा के कवि थे? नंबर एक है अलंकारबद्ध धारा के, बी नंबर रीत मुक्त और सी नंबर रीति सिद्ध और डी नंबर रीतबद्ध। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा रीत मुक्त। घनानंद रीत काल के रीत मुक्त धारा के कवि थे। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि घनानंद को अमर करने वाली रचना का क्या नाम था? कृपाकांड, सुजान सागर, विरहलीला और डी नंबर में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर सुजान सागर। ठीक है, बी नंबर। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में घनानंद जी किसके यहाँ दरबार में मीर मुंशी थे? नंबर एक है शाहजहां के, अकबर के, मोहम्मद शाह रंगीले के और डी नंबर जय सिंह। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आ, आंसर नंबर डी जय सिंह। ठीक है, घनानंद जी जय सिंह के यहाँ मीर मुंशी थे। ठीक है, उनके दरबार में, डी नंबर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है कि घनानंद जी की कितनी रचनाएं प्राप्त हुई हैं? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे आठ, छः, दो, पाँच। तो घनानंद जी की जो रचनाएं प्राप्त हुई वो पाँच हुई हैं, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि पाँच। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि डॉक्टर नागेंद्र ने घनानंद के पदों की संख्या कितनी मानी है? पंद्रह सौ, सत्रह सौ, एक हज़ार सत्तावन और डी नंबर है बारह सौ पचास। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एक हज़ार सत्तावन, सी नंबर। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से ब्रज व्यवहार किसकी रचना है? आलम की, गंग कवि की, घनानंद की, वल्लभ की। तो राइट आंसर आप सभी को मालूम हो गया होगा कि सी हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। लिखा है कि एरे बीन पौने सबय और गौन बीरी पंक्ति में गौन का शब्दार्थ क्या है? अरमान, गमन, तड़प, उनमें से कोई नहीं। तो इस जो पंक्ति है उसमें गौन का जो शब्दार्थ है वो गमन है। राइट आंसर इसका हो जाएगा बी नंबर। इसी तरह के भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ही लिया जाते तो आप लोग ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भावना प्रकाश किसकी कृति है? नंबर एक सूरदास की, रहीमदास की। आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए और राइट आंसर इसका हो जाएगा डी नंबर। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से घनानंद किस संप्रदाय में दीक्षित हुए? नंबर ऑप्शन मिल जाएंगे सिद्ध संप्रदाय, निम्बार्क संप्रदाय और नाथ संप्रदाय, उपरोक्त में से सभी। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा निम्बार्क। ठीक है, बी नंबर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि घनानंद जी ने किसके सैनिकों को मार डाला था? नंबर एक है नादिर शाह के, हुमायूं को, अकबर के और लास्ट ऑप्शन है शेर शाह सूरी के। तो घनानंद जी ने नादिर शाह के सैनिकों को मार डाला था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर ए, ए हो जाएगा। इस तरह के भी एग्जाम में क्वेश्चन आया जाता है तो आप लोग ध्यान रखिएगा। जो लोग घनानंद के बारे में डीपली पढ़े उनको इस क्वेश्चन के बारे में मालूम होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि घनानंद जी ने किसके कहने पर मोहम्मद शाह के दरबार में गाना गाया था? राजा के कहने पर, कप्तान के, सुजान के, मंत्री के। तो उन्होंने सुजान के कहने पर मोहम्मद शाह के दरबार में गाना गाया था। राइट आंसर इसका हो जाएगा सी नंबर। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है घनानंद जी की रचनाओं का वर्गीकरण कितने भागों में किया जा सकता है? सात में, बारह में, पाँच में, दो में। राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा उनकी रचनाओं का वर्गीकरण दो भागों में किया जा सकता है। डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि निम्नलिखित में से प्रिया प्रसाद किसकी कृति है? सूरदास, गंग कवि, घनानंद, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है घनानंद ने अधर लगे हैं आनी करके पयान प्राण पंक्त कब कही थी? नंबर एक, विवाह के समय, घर लौटते समय, मरते समय, सोते समय। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा घनानंद ने अधर लगे हैं आन करके पयान प्राण कहे थे मरते समय, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा सी नंबर। ध्यान रखिएगा, एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में घनानंद का उत्तरवर्ती जीवन कहाँ गुजरा था? मथुरा में, द्वारिकापुरी में, वृंदावन में, काशी में। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वृंदावन में, सी नंबर। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि घनानंद जी का देहांत कब हुआ था, यानी उनका निधन कब हुआ था? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे सत्रह सौ अस्सी, सोलह सौ पचास, सत्रह सौ, सत्रह सौ छियानबे। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सत्रह सौ छियानबे में घनानंद जी का देहांत यानी कि निधन हो गया था। राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। तो दोस्तों घनानंद जी से रिलेटेड इस वीडियो में मैंने पूरे थर्टी क्वेश्चन रखे थे जो कि कई बार एग्जाम में रिपीट हो चुके हैं और आने वाले एग्जाम में आपकी काफ़ी हेल्प करेंगे ये सारे क्वेश्चन। अगर आप ध्यान से पढ़ के जाते हैं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगे उसे आप रिपीट स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, फिर नोट डाउन कर लीजिएगा या वीडियो दोबारा से आप लोग देख लीजिएगा, सारे क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएंगे। इस वीडियो से आपके तीन चार नंबर पाँच नंबर जो भी घनानंद से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सारे आपके क्लियर हो जाएंगे। अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव, किसी सब्जेक्ट का मॉडल क्वेश्चन पेपर चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, उस पर प्रोसेस करके हम आप तक वो प्रोवाइड करेंगे। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उससे ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर ये सारे क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।